नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ आपके साथ चेतन पाठक। भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ जो बर्बरता हो रही है, जो जुल्म हो रहा है और जिस तरीके से उन पर कहर ढाया जा रहा है, उसकी बहुत खौफनाक तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं। वहाँ पर ISKCON के प्रमुख पुजारी चिन्मय कृष्ण दास प्रभु को गिरफ्त में जब लिया गया तो जो हिंदुओं की आग है, बदले की जो आग है, वो भड़क उठी है और वो आग अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी पहुँचती हुई नजर आ रही है। भारत सरकार ने भी उनकी गिरफ्तारी का कड़ा विरोध किया है, निंदा की है और इस बात को बांग्लादेश में सही तरीके से लेने की बजाय बांग्लादेश सरकार उखड़ गई है और उल्टा बयान भारत सरकार के बयान पर दिया गया है। कहा गया है कि भारत का जो बयान है वो बेबुनियाद है और जो गिरफ्तारी है वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन तस्वीरें जो हैं वो बेहद खौफनाक है क्योंकि लगातार हिंदुओं को वहाँ पर टारगेट किया जा रहा है। मेरे साथ मेरे सहयोगी Abhishek पुंडीर हैं और इसी के साथ वरिष्ठ पत्रकार पंकज प्रसून साहब हैं। चर्चा होगी बांग्लादेश पर ही और वहाँ से आई खौफनाक तस्वीरों को लेकर। सबसे पहले पंकज जी आपसे शुरू करेंगे। पंकज जी, जो तस्वीरें वहाँ से आ रही हैं, एक बार हमारे दर्शक को अगर आप बता दें दर्शकों को कि पूरा जो मामला है, छूट जल्दी से कि आखिर ये पूरा मामला क्या है, उसके बाद हम आगे चर्चा को बढ़ाते हैं।
देख, देखिए, ये ISKCON के चीफ हैं चिन्मय कृष्ण प्रभु दास। इन्हें बांग्लादेश पुलिस की जासूसी संस्था जो है इंटेलिजेंस विंग ने ढाका एयरपोर्ट से उस वक्त गिरफ्तार किया जब ये चित्तगोंग जा रहे थे। आरोप ये लगा कि इन्होंने हिंसा भड़काई है। जो तर्क ये है, जो चिन्मय श्री कृष्ण प्रभु के जो वकील हैं उनका, कि क्या हिंसा भड़काई है, क्या इन्होंने बाजारों में बम लगाया, क्या हाथों में हथियार उठाया, क्या किया है? तो उधर से जवाब आता है कि ये हरे रामा हरे कृष्णा कर रहे थे और जय श्री राम का नारा इनके समर्थक लगा रहे थे। ये आरोप है बांग्लादेश की पुलिस का कि इनके समर्थक जय श्री राम का नारा लगा रहे थे और हरे रामा हरे कृष्णा चैंट कर रहे थे। इसी आरोप में इनके खिलाफ टेररिज्म की धारा लगाई गई है। इनके खिलाफ ये आरोप कभी नहीं है कि इन्होंने कहीं ना हाथों में हथियार है, ना इनके ना इनके किसी समर्थक के, ना इन्होंने बाजारों में बम लगाया, ना गोलीबारी की है। आरोप यह है कि इन्होंने जय श्री राम का नारा लगाया और यही सबसे बड़ा गुनाह है। ये बांग्लादेश पुलिस का जो आरोप है उसको देखिए। दूसरी ओर जो ये चिन्मय कृष्ण प्रभुदास का के जो वकील थे, जो कि कोर्ट में इनका पक्ष रख रहे थे, इस्लामिक चरमपंथियों की भीड़ ने कोर्ट परिसर के अंदर उन्हें पीट पीट कर मार डाला सबके सामने।
क्योंकि ये कैसे कोई एक मुसलमान होके हिंदू का पक्ष रख सकता है कोर्ट के अंदर।
हम्म।
ये देखिए, दूसरी बात, तीसरा जो ये परसों की घटना है, जब ये कोर्ट में इन्हें पेश किया गया था तो इनके वकील थे सैफुल्ला नाम था उनका, उन्हें पीट पीट कर मार डाला गया कोर्ट में सबके सामने, कोई कुछ नहीं कर सका।
ये कभी घटना पंकज जी?
उसी बांग्लादेश में एक जसीमुद्दीन, आपको शायद नाम याद होगा चेतन, जिसने सबके सामने ऐलान किया था कि जितने हिंदू हैं उनका कत्लो गारत कर दो, सबको मार डालो।
हम्म।
और इस बयान देने के बाद हथियार उठाने की बाकायदा उन्होंने तहरीर की थी कि हाथों में हथियार लो, हिंदू स्त्रियों का रेप कर दो, उनके स्तन काट डालो, जो हिंदू मर्द हैं उनको उनको जबह कर डालो। उस जसीमुद्दीन को बेल मिल गई, पेरोल पे घूम रहा है वो। ये बांग्लादेश में है, बांग्लादेश में जी
नहीं पंकज जी, जो आप बता रहे हैं कि किस तरीके से आ, सिर्फ़ हरे रामा हरे कृष्ण और जय श्री राम का नारा लगाने पर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है, उनको गिरफ़्तार किया जाता है, उनको जेल में डाल दिया जाता है, उनके साथ मारपीट होती है और उनके वकील को पीट पीट कर मार दिया जाता है।
बिल्कुल आरोप यही है,
लेकिन जो हम तस्वीरें दिखा रहे हैं, इन ये तस्वीरें सामने आई हैं बांग्लादेश से ही, जब आ, उनको गिरफ़्तार किया गया उसके बाद जो कट्टरपंथियों की भीड़ है वो सड़क पर आती है और हिंदुओं को काट डालने का ऐलान कर दिया जाता है। यह कहा जाता है कि हिंदुओं को काट दीजिए और साथ ही यह भी कि ISKCON के जो भी पुजारी हैं और जिनको भी गिरफ़्तार किया गया उनको भी काट डालिए।
बिल्कुल।
तो क्या यह गुनाह नहीं है?
चेतन एक मिनट, पंकज जी मैं आपके आप बोले इससे पहले एक उदाहरण दे दूँ मैं आपको। मैं कल ही संभल से वापस लौटा हूँ। वो तो बांग्लादेश की बात आप कर रहे हैं कि जय श्री राम के नारे लगाए जिसकी वजह से भीड़ ने किस तरीके से मारपीट कर रहे हैं, जान से मार रहे हैं, जिबा कर रहे हैं, वो तो एक अलग बात है। लेकिन कल जब मैं संभल में था और संभल से जब मैंने वहाँ रिपोर्टिंग किया, लोगों से बातचीत की, तो मुझे लगा कि हिंदुस्तान बांग्लादेश बन चुका है। ठीक यही चीज संभल में भी है। वहाँ के भी लोगों का कहना है, उस भीड़ का कहना है कि जब टीम सर्वे करके जा रही थी, उन लोगों में से कुछ लोगों ने जय श्री राम के नारे लगाए और वो जय श्री राम का नारा लगाने से भीड़ इस कदर भड़क उठी कि सड़कें पत्थरों से भर दी, पुलिस पर फायर झोंके गए, दीवारों पर निशान मैं देखकर आया हूँ, वो वाहन मस्जिद के बराबर में बगल में जिस तरीके से फूंके गए वो मैं देखकर आया हूँ।
Abhishek,
तो मुझे ऐसा लगता है कि भारत बांग्लादेश बांग्ला भारत में बांग्लादेश वाली स्थिति आने वाली नहीं है, बल्कि आ चुकी है। क्योंकि मुझे लगता है कि बांग्लादेश का हिंदू तो बहुत दिल, दिलेर है, जो वो आवाज उठा रहा है, सड़कों पर उतर रहा है।
Abhishek, Abhishek,
हम्म।
संभल का हिंदू माइक पर बोलने के लिए तैयार नहीं है, उसे डर है कि अगर मेरा चेहरा किसी ने देख लिया, मैंने कुछ बोल दिया तो हमारे साथ क्या होगा। इसी हिंदुस्तान की बात बता रहा हूं पंकज जी,
कन्हैया लाल वाला हाल हो जाएगा, इसलिए डरता है,
देश में मोदी है और प्रदेश में योगी है, तब की ये तस्वीर है, तो उनका तो क्या ही हाल हो रहा होगा वहाँ।
इसलिए डरता है हिंदू।
Abhishek Abhishek, आराम से। देखिए, अगर जय श्री राम का नारा सुनकर वो भड़क उठते हैं, पत्थरबाजी करने लगते हैं तो ये पाँचों वक्त जो माइक लगा के, भोंपू लगा के अल्लाह अकबर करते हैं और जो बोलते हैं कि अल्लाह के सिवा और कोई नहीं, और हमें सुनकर हम तो नहीं भड़कते कभी। मैं अजान की बात कर रहा हूँ। अजान में जो वो ला इलाही
बिल्कुल, वो सड़कों पर खुलेआम जो नारे तकबीर के नारे लगते हैं, वो कौन सा जो है धार्मिक नारा नहीं है।
नहीं, हम नहीं भड़कते, हम नहीं भड़कते, हम नहीं भड़कते। देखिए, मैं बार बार बोलता हूँ, बेसिक्स आप लोग जब तक इस्लाम का बेसिक्स नहीं समझिएगा, इसी तरह मुगालते में जिएगा, भ्रमित रहिएगा। इस भ्रम में रहेगा कि हम प्यार करेंगे तो सामने वाला हमसे भी मोहब्बत करेगा। बार बार जिस वक्त एक मुसलमान बच्चा पैदा होता है तो उसके कान में हर रोज पाँच वक्त यह बताया जाता है कि अल्लाह सिर्फ़ ए अल्लाह है और अल्लाह के सिवा कोई नहीं है, जिसे हम अजान कहते हैं। अजान का कभी हिंदी में ट्रांसलेशन आप लेकर बैठ जाइए और उसमें उसका मतलब यही है, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब यह कि सिर्फ़ अल्लाह ही अल्लाह है और कोई नहीं है। जिस बच्चे को पैदा होते के साथ पाँचों वक्त विटामिन ए की टैबलेट की तरह यह खिलाया जा रहा है कि अल्लाह और अल्लाह के सिवा कोई नहीं, और आप चाहते हैं कि वो बाकी सब धर्मों का सम्मान करेगा? आपसे बड़ा बेवकूफ़ कौन है?
पंकज जी, बांग्ला
और दूसरी बात, नहीं, कहीं नहीं, बांग्लादेश
तो पंकज जी सम्मान वहीं कर लेते ना, सैतालीस में लिया तो था, चुनाव भी छियालीस में हुए थे जब 96 परसेंट सीटें मुस्लिम लीग को जिताई थी
कहाँ के मुसलमानों ने जिताई थी?
यहीं के मुसलमानों ने।
ये प, प, हाँ, पश्तूनों ने जिताई थी या सिंधियों ने जिताई थी या बलूचों ने जिताई थी? अरे आपके बिहार उत्तर प्रदेश के मुसलमान थे जिन्होंने मुस्लिम लीग को वोट दिया था भाई, और वो रह गए, आपके बीच रह गए। देवबंदी नाम का संस्था चला रहे हैं यहाँ पे। आपके आ, आप देखिए शुतुरमुर्ग हैं, रेत में सर घुसा के सोच रहे हैं कि आंधी नहीं चल रही होगी। मैं पूरे दुनिया के मुसलमान कहीं भी रहे, अगर वो यूरोप में रहेंगे तो क्रिश्चियनों के साथ लड़ाई है, क्योंकि इस्लाम में दूसरे की मान्यता है ही नहीं। वहाँ दारुल इस्लाम और दारुल हरम है, बस दो ही चीज़ है। जो इस्लाम को नहीं मानता वो दारुल हरम है भाई, वो हरम है वो
पंकज जी, अब बांग्लादेश बांग्लादेश में जो कुछ हो रहा है, बांग्लादेश में जो कुछ हो रहा है, हालाँकि भारत सरकार प्रतिक्रिया दे चुकी है और भारत सरकार की प्रतिक्रिया पर वहाँ से भी प्रतिक्रिया आ चुकी है, लेकिन जो मांग अब की जा रही है, जो मांग अब की जा रही है भारत सरकार से कि इस पर कड़ा स्टैंड लिया जाए, तो उस पर भी कुछ हो सकता है, क्योंकि बांग्लादेश की जो हालात हैं वो बहुत ज्यादा भयावह होते चले जा रहे हैं दिन प्रतिदिन।
वो चाहे क्रिश्चियन हो बौद्ध हो, कोई मानने वाले नहीं। चेतन, मुझे कसम से बोल रहा हूँ कि इस वक्त इंदिरा गांधी की बहुत याद आ रही है।
इकहत्तर में भी तो कूद पड़े थे भाई।
इंदिरा गांधी नहीं, बताइए कि जो आज के हालात हैं वो इकहत्तर से बेहतर कैसे हैं?
आज की सरकार से पूछा जाता है कि भाई बांग्लादेश में हिंदुओं का कत्लेआम हो रहा है, उनकी दुकानें लूटी जा रही है, औरतों की असमत लूटी जा रही है, वहाँ मारे जा रहे हैं, जो नेता है उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है, आप क्या कर रहे हैं? तो ये कहते हैं आईपीएल में एक भी बांग्लादेश खिलाड़ी को नहीं लिया। मन करता है चप्पल उठाए मुंह पे मारे, आईपीएल में एक भी बांग्लादेश खिलाड़ी को नहीं लिया। ये ये प्रतिक्रिया है क्या? ऐसी प्रतिक्रिया देंगे आप उन जाहिलों के सामने? मैं बार बार बोलता हूं कि बांग्लादेश में आज भी 10 से 15 प्रतिशत हिंदू हैं और उन हिंदुओं को अगर अपने यहां नहीं ला सकते तो भारत के ठीक बगल में बांग्लादेश का जो हिस्सा है वहां हिंदुओं को बसाओ और एक और हिंदुस्तान वहां बनेगा। और मोहम्मद यूनुस, इसको शांति का पुरस्कार मिला है नोबेल का, किस लिए मिला है? ऐसे ऐसे लोगों को भी शांति का पुरस्कार मिलता है क्या?
ये तो अभी पिछले महीने मंच भी साझा करके आए हैं अमेरिका में, उन दो को
बताइए। ये अच्छा
अमेरिका से अमेरिका से ही तो नहीं, अमेरिका से तो पैराशूट होके यहाँ पर आए हैं, अमेरिका के कहने पर चलते
पोस्टर बना बना कर लेकर लगाए छात्रों के नाम पर।
वो अरे कुछ नहीं, ये
हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात अभी जो अभी जो मुद्दा है पंकज जी और Abhishek जी, कि अभी जो मुद्दा है वो यही है कि हिंदुओं को जो वहां टारगेट किया जा रहा है और चुन चुन कर सिर्फ हिंदुओं को किया जा रहा है। कई जगह हम पढ़ रहे हैं कि अल्पसंख्यकों को, लेकिन जो हिंदुओं के साथ हो रहा है उसमें अल्पसंख्यकों को ना जोड़ा जाए तो मेरे ख्याल से ज्यादा सही होगा, क्योंकि सिर्फ हिंदुओं को ही चुनकर मारा जा रहा है, उनको टारगेट किया जा रहा है, उन, उनको उनके साथ बर्बरता की जा रही है, सिर्फ यही हो रहा है ना।
चेतन नहीं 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 नहीं, आप बिल्कुल गलत है। वहां हिंदुओं को नहीं, ईसाइयों को भी मारा जा रहा है, जो बचे खुचे ईसाई है, हैं ही बहुत कम संख्या में।
हम्म।
जो बौद्ध हैं, जो म्यांमार से सटे इलाकों में है, वो भाग गए। आप किस भ्रम में हो अभी? और मैं एक चेतन, मैं ईमानदारी से आपके दर्शकों से एक सवाल पूछता हूं, आज जो बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ हो रहा है, अगर वही इजराइल के बगल के किसी देश में यहूदियों के साथ हो रहा होता तो आज इजराइल का क्या स्टैंड होता? इस देश के दर्शक बताएं।
इजराइल अब तक नामो निशान मिटा चुका होता।
गाजा का बाजा बजा दिया।
बिल्कुल बजा दिया।
इसलिए कहते हैं कि बहादुर कौमें दुनिया फतह करती हैं और जो कायर कौमें होते हैं वो इसी तरह गुहार लगाती हैं, अल्लाह के नाम पे दे दे, भगवान के नाम पे दे दे, रहम कर रहम कर। हम कायर हैं नहीं, बना दिए गए। मैं बार बार बोलता हूं कि मर्दों के बीच में अकेली मर्द इंदिरा गांधी थी।
आज के हालात देखकर बिल्कुल ये बात सही लगती है पंकज जी।
उस वक्त बिल्कुल। और ये जो कह रहे थे ना कि हमने आईपीएल में एक भी बांग्लादेशी खिलाड़ी को नहीं लिया, पटक के वहीं मारना चाहिए था कि अरे बांग्लादेश आईपीएल हम पूछ रहे हैं, वहां आदमी मर रहा है, दुकानें जलाई जा रही है, बच्चों को उठा कर उठाकर आग में फेंक दिया जा रहा है और कह रहे कड़ी प्रतिक्रिया, इस तरह कड़ी प्रतिक्रिया होती है।
मोहम्मद यूनुस को उठाओ, कान पकड़ो उसके कि अगर 24 घंटे के अंदर हिंदुओं का कत्लेआम नहीं रुका तो उसके बाद जो हम करेंगे उसके बाद तुम्हारी रूहें कांप जाएगी। एक बार ये स्टेटमेंट डाल के देखें और उसके बाद देखें क्या कर लेता है वो। ये आज कह रहा है कि ये ISKCON वाला टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है।
हम्म।
जब कोरोना के टाइम में खाने को नहीं मिल रहा था तो दो दो लाख लोगों को हर दिन ये खाना खिला रहे थे, तब तो उन भिखारियों को यहाँ खाना खाने में अच्छा लगा, और आज इस्लाम जाग गया उनका। उस वक्त कहां गया था उनका इस्लाम, जब इसी मंदिर परिसर में बैठ के वो दोनों टाइम खाना खाते थे? मुफ्त कोरोना वैक्सीन लेते समय उनका इस्लाम नहीं जागा, और आज जब जिंदा हो गए तो इस्लाम जाग गया उनका। एक ही उपाय हो सकता है, भारत सरकार एक स्टेटमेंट जारी करे कि हम 24 घंटे देते हैं, 48 घंटे देते हैं, और इस वक्त में अगर हिंदुओं का कत्लेआम नहीं रुका, अगर हिंदू घर धर्मगुरु की रिहाई नहीं हुई, तो उसके बाद दुनिया की कोई ताकत हमें नहीं रोक सकती। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस बोला ना, इजराइल के खिलाफ क्या उखाड़ लिया। आज घर में अगर मारना शुरू करें ना एक बार भारत, तो सब बाप बाप चिल्लाते रहेंगे। देखिए कैसे समझौते के टेबल पे बैठते हैं वो, लतखोर प्रजाति है वो,
इजराइल से क्या तुलना करेंगे पंकज जी? इंटरनेशनल कोर्ट में भी नेतन्याहू की गिरफ्तारी को लेकर गए थे, जो
कुछ कुछ नहीं,
कुछ नहीं हुआ।
वकील गया था वही आज बर्खास्त कर दिया गया।
कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। घुस के मार रहा था 1971 में, आज अगर मारना शुरू कर दे तो 24 घंटे के अंदर वही मोहम्मद यूनुस हाथ जोड़ता हुआ नजर आएगा कि हम बातचीत करना चाहते हैं, शांति समझौता करना चाहते हैं। अभी उसको समझ में नहीं आ रहा है,
बिल्कुल,
उसे पता है कि कुछ नहीं, कुछ नहीं कर सकेगा, उसको अपना देश नहीं संभल रहा, उसकी आर्मी वहां मारी जा रही है, अपना उसने फौज उतार रखा है डोमेस्टिक वायलेंस को कंट्रोल करने के लिए, वो भारत से लड़ेगा और कौन मदद करेगा उसकी?
शेख हसीना का भी एंगल हो सकता है इसमें पंकज जी।
वो तो सबसे बड़ा एंगल है ही।
शेख हसीना को देखिए चेतन, मैं आज बोल रहा हूं कि जो हालात है बांग्लादेश के, आज नहीं तो कल, छह महीने बाद हो, एक साल बाद शेख हसीना की वापसी होने वाली है और वो फिर से वहां की प्रधानमंत्री बनने वाली है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बंदूक के जोर पे तख्ता पलट किया गया है। आज भी लोगों के सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर अगर कोई है तो शेख हसीना है, जिसकी दुनिया भर में मान्यता है।
हम्म।
आपको क्या लगता है ट्रंप ने उनका फोन यूं ही रिसीव कर लिया? निष्कासित प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने बधाई दी, डोनाल्ड ट्रंप ने फोन रिसीव किया, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप को पता है कि बाइडेन ने क्या बदमाशी की है बांग्लादेश में, पता है कि हमारे देश के डीप स्टेट ने क्या किया है। और दुनिया सिर्फ लोकतंत्र द्वारा चुनी गई, लोगों द्वारा चुनी गई सरकारों को मान्यता देती है। इस तरह कनपट्टी पे बंदूक सटा के कोई भी तख्ता पलट करके बैठ जाएगा, उसको मान्यता नहीं है। और दुनिया में आज भी शेख हसीना को मान्यता है, उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया है। बांग्ला भले ही प्राइम मिनिस्टर इन एग्जाइल हो, लेकिन प्राइम मिनिस्टर वही है। और ये तो इंटरिम बैठाया गया है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए। ये जो विदेशी पिट्ठू है नोबेल शांति पुरस्कार वाला, इसको खुद समझ में नहीं आ रहा है। आज वो ऐंठ रहा है, इस चलते क्योंकि भारत चुप है। कल को एक बार कड़ा स्टैंड लेगा ना तो देखिएगा रोना शुरू कर देगा वो।
बिल्कुल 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 पंकज जी, और सबसे बड़ी
बिल्कुल।
खाने को खुद भी नहीं, आंख दिखा रहे हैं।
बात है कि जो तस्वीरें वहां से सामने आ रही हैं, बार बार हम इस बात को कह रहे हैं कि हिंदुओं के साथ जो बर्बरता वहां हो रही है वो जल्द से जल्द रुकनी चाहिए, चाहे उसमें भारत सरकार को हस्तक्षेप करे और उसके बाद किसी भी तरीके से ये जो हिंसा है, जो बर्बरता है हिंदुओं के खिलाफ, जो मारपीट उनके साथ हो रही है, उस पर जो विराम है वो जरूर लगना चाहिए। और यूनिस सरकार को खास तौर पर इस बात को समझना होगा कि जो वो कर रहे हैं वो बहुत गलत हो रहा है और ये ज्यादा दिन तक चलने वाला है नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद पंकज जी आपका हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए, साथ ही Abhishek आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और तमाम ऐसी चर्चाओं के लिए, ऐसी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए NMF News. नमस्कार।